ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। शिवलिंग जो कि भगवान शिव का प्रतिरूप है और शिवलिंग कई प्रकार से जाने जाते हैं, देखे जाते हैं और नाना धातुओं से बने हुए शिवलिंग का हम उपयोग हमारे पूजा में, मंदिरों में हम करते हैं। हिंदू धर्म में शिवलिंग की पूजा का काफ़ी अधिक महत्व माना गया है। ऐसा कहते हैं कि भगवान शिव की प्रतिमा से ज़्यादा शिवलिंग की पूजा का महत्व है। यानी अगर शिवलिंग को पूज लिया तो आप समझ लीजिए भगवान शिव की स्वतः ही पूजा हो गई। शिवलिंग की पूजा में भी नर्मदेश्वर शिवलिंग का सबसे अधिक महत्व माना गया है, क्योंकि इसे सबसे पवित्र शिवलिंग के रूप में जाना जाता है। नर्मदा नदी में, नदी से निर्मित होने वाले नर्मदेश्वर शिवलिंग समेत इस नदी का कण कण शिव है, क्योंकि नर्मदा को भगवान शिव की पुत्री के रूप में जाना जाता है और इन्हें भगवान शंकर से वरदान भी प्राप्त है। इसीलिए नर्मदेश्वर शिवलिंग को सबसे पवित्र माना जाता है। मान्यता है नर्मदा नदी में स्नान करने से वही फल प्राप्त होता है जितना गंगा स्नान से होता है और इस नदी से निकलने वाले पत्थर पर भोलेनाथ की कृपा रहती है। इसीलिए इस नदी के किनारे जो भी पत्थर होते हैं वो शिवलिंग का रूप लिए हुए ही होते हैं, नेचुरल वे शिवलिंग के रूप में दिखाई देते हैं, इसीलिए इन्हें नर्मदेश्वर शिवलिंग के नाम से जाना जाता है। अब नर्मदेश्वर शिवलिंग को हम बाणलिंग भी कहते हैं। बाणलिंग के पीछे भी एक बहुत अच्छी और रोचक कथा है। इसके पीछे बाणासुर नामक राक्षस की कथा है कि उन्होंने कई वर्षों तक कठोर तपस्या की और भगवान शिव से ये वरदान हासिल किया कि उन्हें लिंग में, लिंग के रूप में अमरकंटक पर्वत पर लिंग रूप में ही रहने दिया जाए। और ऐसी आपको ये जानकारी देती हूँ कि नर्मदा नर्मदा नदी अमरकंटक पर्वत से ही निकलती है, जहाँ से नदी के साथ बहकर ये पत्थर साथ में आ जाते हैं और इन्हीं पत्थरों को हम शिव रूपी अंश मानते हैं, यानी शिवलिंग का रूप मानते हैं और इन्हें बाणलिंग या नर्मदेश्वर शिवलिंग के नाम से जाना जाता है। तो ये है नर्मदेश्वर शिवलिंग की कथा और ये बहुत ही पवित्र है। अगर आपके घर में ये शिवलिंग नहीं है तो नर्मदेश्वर शिवलिंग को अपने पूजा कक्ष में जरूर स्थापित करें और इसकी पूजा करने से भगवान भोले शंकर की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी।
तो ऐसी ही जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल पर बने रह सकते हैं। अगर नए व्यूअर हैं तो आप मेरे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर ऑल दबाएं और अगर ये जानकारियाँ अच्छी लगे तो इन्हें लाइक और शेयर भी कीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 29 नवंबर बुधवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि आज है, जो कि दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगी। उसके बाद तृतीया तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। उसके बाद आर्द्रा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मिथुन राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। अमृत योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो तिल खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज के दैनिक राशिफल का हाल कि आज ग्रह नक्षत्र और चंद्रमा की पोजीशन का क्या इफेक्ट आपको अपने जीवन पर देखने को मिलेगा। और आज मैं कुछ विशेष उपाय आपको करने के लिए बताऊंगी, जो कि आपकी राशि के अनुसार यदि आप करेंगे तो आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होगी और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होने के साथ साथ आपके कामों में अटकाव की स्थितियां भी समाप्त हो जाएगी और काम जल्दी ही सफलतापूर्वक संपन्न होंगे। तो शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा। आज के दिन आपके काम द्रुत गति से संपन्न होंगे। कार्यों में आ रही दिक्कतें और परेशानियां भी खत्म होती हुई दिखाई देगी। आपका भविष्य को लेकर विजन क्लियर होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन स्ट्रैटेजी बनाकर ही आप अपने कार्यों को अंजाम दें। राजनीति में आपका वर्चस्व बढ़ेगा और वाणी से आप अपनी जनता के लोकप्रिय बनते हुए दिखाई देंगे। तुलसी पर घी का दीपक इस राशि वालों को रोजाना लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृषभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि करेगा। वाणी से आप सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा और आज के दिन आप मैनेजमेंट से संबंधित काम बहुत अच्छे से करते हुए दिखाई देंगे। अगर कंसल्टेंसी सर्विस से जुड़े हुए हैं तो उसमें भी आपको विशेष सफलता के योग रहेंगे। गरीब कन्याओं में आपको यानी इस राशि वालों को इलायची बांटनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा दो।
अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मिथुन राशि का हाल। आपकी खुद की राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपकी पर्सनैलिटी बहुत ही पावरफुल रहेगी, आपके कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। आप जो भी कार्य मन में सोच रहे हैं उन कार्यों को आज के दिन आप पूरा कर ही लेंगे। आज के दिन आपको ददियाल से आर्थिक लाभ भी प्राप्त होगा और कुटुंब से शुभ समाचार मिलेंगे। पूजा घर में तीन साबुत सुपारी आपको रोजाना चढ़ानी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कर्क राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपकी खर्च की स्थितियों को बढ़ाता हुआ दिखाई देगा। अनर्गल खर्च से आपको बचना होगा। ऋण की स्थितियों से हालांकि आज आपको मुक्ति मिल जाएगी, आप थोड़ा सा रिलैक्स फील करेंगे, पर ओवर थिंकिंग ना करें, इससे आपकी चिंता बढ़ सकती है और किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन ओवर थिंकिंग से नहीं निकलता। इलायची के दाने कपूर से जरूर जलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा छह। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिंह राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा और नौकरी पेशा लोग, खासकर गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को अधिकारियों का साथ और सहयोग जरूर देखने को मिलेगा। आज आपके सुखों में वृद्धि होगी और अटकी हुई प्रॉपर्टी संबंधी मामले द्रुत गति से चल निकलेंगे। सुपारी पर चंदन लगाकर आपको इसे तिजोरी में रखना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपके ऊपर आलस्य हावी रहेगा, जिससे काम लेख हो सकते हैं और अधिकारियों से डांट भी सुनने को मिल सकती है। आज के दिन अति भावुकतावश अपने कार्यों को आप कर नहीं पाएंगे क्योंकि ओवर थिंकिंग करेंगे और काम कम करेंगे, पर चिंता नहीं, चिंतन नहीं और काम भी करें। अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो आप उसका फल कैसे प्राप्त करेंगे। आज के दिन आपके सुखों में वृद्धि होगी और पिता से मार्गदर्शन प्राप्त होगा। सौंफ सुपारी गणेश जी को अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम द्रुत गति से बनते चले जाएंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी।
पक्षियों के लिए साबुत धनिया जरूर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृश्चिक राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आठवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके कार्यों में आपको निश्चित तौर पर सफलता दिलवाएगा। आज के दिन आप यात्राएं सुखद और मंगलमय करेंगे। आज के दिन उद्देश्यपूर्ण कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन सुखों में वृद्धि होगी और कोई नए वाहन या नए घर की खरीदारी के योग बनेंगे। मूंगे के दाने आपको अपने पर्स में रखने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा सात। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं धनु राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके सुख, सौभाग्य और समृद्धि को बताए बढ़ाएगा। आज के दिन व्यापार में आप कुछ नई संभावनाओं को जागृत करते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी और काम द्रुत गति से संपन्न होंगे। राधा कृष्ण के मंदिर में तुलसी पत्र जरूर चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा पूरा, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन रोग और शत्रुओं से आपको मुक्ति दिलवाएगा। आज के दिन आपके काम द्रुत गति से संपन्न होंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन आपके माँ के साथ आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे और उनसे आर्थिक लाभ भी मिलेगा। बुधवार के दिन गाय को हरी घास खिलाने से सभी देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा नौ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुंभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन फाइनेंशियली थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ सकता है, परंतु आज के दिन सोच समझकर निवेश करेंगे तो सावधानियों के सहित आप आगे बढ़ते हुए सफलता को सुनिश्चित जरूर कर पाएंगे। छात्रों को आज के दिन पढ़ाई में मनवांछित परिणामों की प्राप्ति होगी और संतान की तरफ से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। बुध देव की शुभता पाने के लिए महिलाएं बुधवार को हरे रंग की चूड़ियां पहने और इलायची का सेवन करें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा आठ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मीन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके सुखों में वृद्धि करेगा। आज के दिन आप कोई भी कार्य जल्दबाजी में नहीं करेंगे। कार्यों में आ रही दिक्कतें और परेशानियां भी दूर होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन विशेष लाभ की परिस्थितियां भी आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बुधदेव को प्रसन्न करने के लिए अपने खाने में से तीन भाग निकालकर उसमें से एक हिस्सा गाय को, दूसरा हिस्सा कौवे को और तीसरा हिस्सा कुत्ते को खिलाएं।
आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा चार। तो ये था 29 नवंबर बुधवार का दैनिक राशिफल। अब यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित कुछ भी प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं, चाहे वो आपकी फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर हो, चाहे संतान को लेकर हो, चाहे परिवार को लेकर हो, चाहे स्वास्थ्य को लेकर हो, चाहे शिक्षा को लेकर हो, चाहे रोजगार को लेकर हो, चाहे व्यापार को लेकर हो, चाहे विदेश यात्रा को लेकर हो, यानी किसी भी तरह का अगर आपके मन में प्रश्न है तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से अपने प्रश्नों का उत्तर मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या व्हाट्सएप करके संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।